नमस्कार बच्चों, आपका पुनः स्वागत है आपके YouTube चैनल पे, जहां पर आपको पूरे आपकी क्लास से संबंधित पूरे प्रश्नों को हल कराया जाता है और जो भी प्रश्न आपके रहते हैं या जो भी जानकारी रहती है वह इसी चैनल के YouTube चैनल में आपको मिल जाती है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज हम लोग सप्तदशः पाठा महारानी जो दुर्गावती थी उसके बारे में आज हम लोग कंप्लीट समझेंगे और जानेंगे। उसके पहले प्रिय बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम कंप्लीट ऐटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कंप्लीट सॉल्यूशन कराते हैं। और आज हम लोग कक्षा सातवीं की ऐटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कंप्लीट सॉल्यूशन लेके आए हैं संस्कृत का। तो चलिए यहाँ पर देखेंगे आप लोग, एक पदन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखना है, मतलब एक पदेन उत्तरम लिखत। पहला प्रश्न है, रमणः कस्मिन् विश्वविद्यालये अध्ययनं करोति। जो रमण है, वो जो रमन है वह किस कौन से विश्वविद्यालय में अध्ययन करता है? तो रमन रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय अध्ययनं करोति। फिर अगला प्रश्न है, रमणेन सह कहा वार्तालाप करोति। रमण के साथ अध्याय आपने पढ़ा होगा, रमण के साथ कौन बातचीत कर रहा है वहां? रमण के साथ वहां पर बातचीत कर रही है कौन? दीक्षा। तो यहां पर क्या जाएगा? दीक्षा आ जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीसरा, कहा यस्याः शरीरेण जीवती। यश के लिए मतलब कि जो कहते हैं ना, जो ता, मतलब कि बहुत अपने यशस्वी ताकत के लिए कौन जाना जाता है? तो महारानी दुर्गावती बहुत ताकतवर जो थी महारानी थी, इसके लिए उसे बहुत यश के लिए जाना जाता है या ताकतवर के लिए जाना जाता है या बहुत अच्छे कार्यों के लिए भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, राजकार्येषु युद्ध विद्यायां चा का प्रवीणा आसीत। राज्य कार्य में और युद्ध विद्या में जो थी वह कौन प्रवीण थी? तो हमें पता है महारानी दुर्गावती जो थी वह हर एक कार्यों में, चाहे वो राज्य का कार्य हो, चाहे वह युद्ध विद्या हो, चाहे वह कोई भी कार्य हो, सब में कैसी थी वो वो निपुण थी, मतलब उन्हें सब कार्य बहुत आसानी से आ जाता था। अगला प्रश्न देखेंगे, निर्देश है एक वाक्य उत्तरम लिखत, एक वाक्य में उत्तर लिखना है। प्रश्न नंबर पांच है, कस्याः राज्यकाले सर्वत्र संपन्नता आसीत। किसके राज्यकाल में सब सब कुछ से संपन्न थे, मतलब वहां पर कोई भी कमी नहीं थी? तो महारानी दुर्गावती राज्यकाले सर्वत्र संपन्ना आसीत। महारानी दुर्गावती काल में सब लोग संपन्न थे, वहां पर किसी भी चीज की कोई दिक्कत भी नहीं थी। प्लीज बच्चों, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यार। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तभी तो हमें बहुत अच्छे से वीडियो बनाने के लिए हौसला मिलता है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर भी अवश्य कीजिए। जैसे आप ग्रुपों में शेयर कर देंगे तो उन्हें ये वीडियो अदर लोगों तक भी पहुंच जाएगा, जिससे कि वह भी चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करेंगे। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, छठवां प्रश्न है, गोंडवाना राजस्य राजा का आसीत। गोंडवाना जो साम्राज्य था उसके राजा तो कौन थे? तो उसके राजा गोंडवाना राज्य के राजा जो थे वह दलपत शाह थे। कौन थे? दलपत शाह। महारानी दुर्गावती के कौन कौन है वह हमें कमेंट करके बताइए। दलपत शाह महारानी दुर्गावती के कौन है हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा आप लोग। अगला प्रश्न देखेंगे, सातवां प्रश्न, वीर नारायणस पितु नाम किम आसीत? वीर नारायण के पितु का नाम क्या था? पिता का नाम क्या था? वीर नारायणस्य पितु नाम दलपत शाह आसीत। वीर नारायण के पिताजी का नाम या पिता का नाम दलपत शाह था। ठीक है बच्चों, आगे प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर आठवां है, गोंडवाना राजस्य प्रजा कम माता एव अपश्यन। गोंडवाना राजस्य में माता के समान किसे पूजा जाता था, किसको माना जाता था? तो गोंडवाना राजस्य पूज प्रजा रागी दुर्गावती माता एव अपश्यन। तो रानी दुर्गावती जो थी उन्हें गोंडवाना राज्य में या गोंडवाना जो साम्राज्य था तो उसमें माता के समान पूजा जाता था या माता के समान उन्हें माना जाता था। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न लें। अगला प्रश्न है, देखेंगे यहाँ पर नौवां प्रश्न है, वो कह रहा है पाठ्य पुस्तक धारेण उदाहरणम अनुसारम वाक्यान रचत। पाठ्य पुस्तक के उदाहरण के अनुसार जो एक उदाहरण दिया गया है उसके अनुसार आप वाक्य का निर्माण कीजिए। जैसे यथा, जैसे वीर नारायण मातु नाम दुर्गावती, वीर नारायण की माता का नाम दुर्गावती था, तो दुर्गावती के पति का क्या नाम था हमें कमेंट करके अवश्य बताएंगे आप लोग। अब यहाँ पर वाक्यों को देखिए, हमने बना दिया है। यहाँ पर आपको बीच में वीरनारायण लिखा था, फिर मातु समाधि, मातु उपाधि, मातु नाम दुर्गावती, पितु नाम, राजधानी राज्यम, ये वाक्य दिए गए थे। इनसे रिलेटेड हमने वाक्य बनाया, यहाँ पर आप देख सकते हैं। वीर नारायण से पितु नाम दलपत शाह, वीर नारायण के पिता का नाम क्या था? दलपत शाह था। वीर नारायण मातु नाम दुर्गावती, वीर नारायण के माता का नाम दुर्गावती था। आसीत लिख लीजिएगा, आसीत यहाँ पर आसीत लिख लीजिएगा। अब आगे देखिए, वीर नारायण राजधानी मंडला नगरे अस्ति। वीर नारायण के राज्य की जो राजधानी थी वह मंडला नगरे थी। वीर नारायण मातु उपाधि समाधि, सॉरी समाधि जबलपुर अस्ति। वीर नारायण के माता की जो उपाधि है वो जबलपुर में है। और वीर नारायण मातु उपाधि महारागी, उन्हें महारानी की उपाधि दी गई थी। वीर नारायण की मम्मी को या माता को क्या नाम की उपाधि दी गई थी? महारानी के नाम की। अगला प्रश्न देखेंगे, दसवां प्रश्न है हमारे सामने। दसवां प्रश्न क्या कह रहा है बच्चों? दसवां प्रश्न कह रहा है अधोलिखित पदानाम विभक्तिम वचनम च लिखत। यहाँ पर जो दिए गए हैं उनके विभक्ति और वचन लिखना है। जैसे मध्य प्रदेश में षष्ठी विभक्ति है, हमने बताया था आपको इससे जहां पर जुड़ जाए तो वहां पर षष्ठी विभक्ति होती है और वचन एक वचन होता है। यहाँ पर तस्या है, तस्या में षष्ठी विभक्ति है, एक वचन है। राजस्य में देखो अब भी हमने बताया षष्ठी विभक्ति एक वचन, क्षेत्रस्य इसमें भी षष्ठी विभक्ति एक वचन। आपको पहचानने का बिल्कुल सिंपल तरीका देखिए, सबके लास्ट में इससे इससे आ रहा है, ठीक है बच्चे।
अब मंडला क्षेत्रस्य षष्ठी विभक्ति फिर से एक वचन और तस्य षष्ठी विभक्ति एक वचन। तो इस प्रकार से आपने देखा बच्चों, हमने कंप्लीट सॉल्यूशन कर लिया है। पर प्लीज बच्चों अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और कोई भी डाउट है तो कमेंट करके हमें पूछ लीजिएगा। ठीक है बच्चों, अगर इसकी पीडीएफ चाहिए आपको तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप टेलीग्राम चैनल, चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching student.